दोस्तों, अगर आप Hyundai Creta 2020 के EX या फिर S variant को यूज़ कर रहे हैं और जानना चाहते हैं क्या आते हैं इसके म्यूज़िक सिस्टम में Features, मेरे इस वीडियो में बने रहें। मैं आज आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं। Carduniya से मैं विनी आपका स्वागत करता हूं। CRETA EX और S में दोनों में ही सेम 8 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम आ रहा है। सिर्फ एक फीचर का डिफरेंस है, अगर आपके पास EX variant है तो उसमें रिवर्स पार्किंग कैमरा नहीं आता और S variant है उसमें company fitted reverse parking camera आता है, जिसमें जैसे ही मैं रिवर्स गियर लगाऊंगा तो ये देखिए रिवर्स पार्किंग कैमरा एक्टिवेट हो गया। बस इसके सिवा और कोई भी फीचर डिफरेंस नहीं है इन दोनों गाड़ियों के म्यूज़िक सिस्टम पे। तो अगर आप चाहे EX variant use कर रहे हो या फिर S variant, मेरे इस वीडियो को देखिए, मैं आज आपको इस म्यूज़िक सिस्टम की सारी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं CRETA EX या फिर S variant के इस 8 इंच के टच इंफोटेनमेंट सिस्टम को। ये देखिए, ये है इसके म्यूज़िक सिस्टम का इंटरफेस, जिसमें देखिए इस तरफ इतना बड़ा आपको एक स्क्रीन मिलेगा जो कि टच पैनल के साथ है। जहाँ पे भी टच करेंगे वो देखिए टच के साथ वर्क कर रहा है। इस साइड पे कुछ बटन्स दे रखे हैं और राइट साइड पे देखिए इसमें कुछ आपको बटन्स मिल जाएंगे। इसके अलावा पेन ड्राइव लगाने के लिए यहाँ पे सेंटर पे देखिए एक यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा। ये जो म्यूजिक सिस्टम है ये आता है 4 स्पीकर्स के साथ, जो कि हर डोर पे नीचे की तरफ स्पीकर्स लगे हुए हैं, साथ में ही फ्रंट में दो, ये देखिए यहाँ पे ये ट्यूटर्स मिल जाएंगे। इसके अलावा स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स दे रखा है, आप इसके म्यूजिक सिस्टम को यहाँ पे स्टीयरिंग से ऑपरेट कर पाएंगे। और ये म्यूजिक सिस्टम जो है कई सारे फीचर्स अपने साथ लिए हुए आज का मेरा वीडियो आपको बताने जा रहा है। तो चलिए सबसे पहले तो मैं स्टार्ट करता हूँ इसके रेडियो से। इसमें जो है ये देखिए, ये है इसका रेडियो, जिसमें दो बैंड दिए हुए हैं, एफएम और एएम। यहाँ से आप इनको मोड चेंज कर सकते हैं एफएम या एएम पे। नॉर्मली ज़्यादातर चलता है एफएम बैंड। इसके अलावा इसके बगल में यहाँ पे देखिए इन्फो लिखा हुआ है। अगर आपने इसको ऑन कर रखा है तो अगर कोई भी उस चैनल पे यानी उस बैंड पे कोई इन्फॉर्मेशन आ रही होगी तो यहाँ पे नीचे लिख कर आएगी। और यहाँ पे देखिए कई सारे फर्दर सेटिंग्स हैं, स्टेशन लिस्ट है कौन कौन से, ये देखिए यहाँ पे सब पूरे लिस्ट है। इसमें जो आप इधर से भी चेक कर सकते हैं, ये देखिए वही सारी पूरी लिस्ट आ रही है, कौन कौन से बैंड्स आपके सिटी पे आ रहे हैं वो यहाँ पे देख सकते हैं। ऑटो सॉर्ट फेवरेट्स हैं, आप यहाँ पे अपने हिसाब से ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो है बैंड्स को ये सेलेक्ट कर देगा। फर्दर नीचे देखिए री ऑर्डर फेवरेट्स है, यानी अगर आप कोई भी जो है इसको जैसे दिखा देता हूँ मैं आपको, ये देखिए, इसको आप ऊपर नीचे जैसे भी अपने हिसाब से सेट करना चाहें, जो बैंड आप ज़्यादा सुनते हो उसको पहले कर सकते हैं। तो यहाँ पे रीऑर्डर कर सकते हैं, डिलीट फेवरेट्स हैं, अगर आपने यहाँ पे ये सारे बैंड्स हैं आप चाहते हैं इनको डिलीट करना तो आप इनको यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। सेलेक्ट करिए और डिलीट कर दीजिए। तो ये हो गया। और चीज़ देखते हैं, एक मिनट के लिए वापस जाता हूँ। और सेट नंबर्स ऑफ फेवरेट, यहाँ पे कितने आप एक बार में लाना चाहते हैं सामने स्क्रीन पे, उतने नंबर्स आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं बैंड्स के। तो ये हो गया इसका रेडियो का पार्ट। चलिए अब और चीज़ें चेक करते हैं। ये जो म्यूज़िक सिस्टम है ये स्मार्टफोन कनेक्टिविटीज़ के साथ आता है। इसमें कौन-कौन सी कनेक्टिविटीज़ है चेक करा देता हूँ। तो देखिए इसमें तीन कनेक्टिविटीज़ दी हुई हैं, Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay. सबसे पहले मैं आ जाता हूँ ब्लूटूथ के पार्ट में। तो देखिए जैसे मैंने ब्लूटूथ को टच किया, इसमें Bluetooth connections, Bluetooth system info, privacy mode और फैक्ट्री सेटिंग रीसेट आ जाएगा। तो सबसे पहला काम आपको ये करना, आपको जाना है ब्लूटूथ कनेक्शंस में। जैसे कि अभी मेरा एक फ़ोन इसमें कनेक्ट है तो इस वजह से देखिए यहाँ पे दिखा रहा है Carduniya, मैंने ब्लूटूथ का नाम को रीनेम कर रखा है तो वो यहाँ पे शो कर रहा है। आपको कोई नया फ़ोन ऐड करना है तो यहाँ पे जाके ओके करिए और आप अपने फ़ोन पे सर्च करेंगे क्रेटा लिखकर आ जाएगा। तो अभी इसने मेरा फ़ोन डिस्कनेक्ट कर दिया है। चलिए मैं दिखाई देता हूँ फटाफट कि किस तरीके से करता है। मेरे पास एक ये एंड्रॉयड फ़ोन है और देख लेते हैं इसकी सेटिंग्स पे जाके ब्लूटूथ में जाते हैं और यहाँ पे देखिए ये इस तरीके से क्रेटा लिख कर आ रहा है। आपके ब्लूटूथ पे भी लिख कर आएगा और वहाँ पे जाके उसको टच कर लीजिए और वो कनेक्ट हो जाएगा इस कार के म्यूज़िक सिस्टम से। कनेक्ट होने के बाद दो चीज़ें आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट फीचर है कॉलिंग का। अगर कोई भी कॉल आती है तो यहाँ पे उसका डिस्प्ले दिखा देगा और जो है यानी इसमें अगर नंबर सेव है, सॉरी नाम सेव है तो नाम दिखाएगा और अगर नाम सेव नहीं है तो सिर्फ नंबर्स लिखकर यहाँ पे आ जाएंगे कौन कॉलिंग कर रहा है। स्टीयरिंग पे यहाँ पे देखिए इधर से आप पिक कर सकते हैं और यहीं से कट कर सकते हैं। ऊपर की तरफ इधर ये माइक दिया हुआ है जहां से आपकी आवाज़ जाएगी और कॉलर की आवाज़ थ्रू स्पीकर्स आएगी। तो इस तरीके से पहला फीचर कॉलिंग का हो गया जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेकंड फीचर है, अगर हम मीडिया प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये ब्लूटूथ ऑडियो, यानी अगर आपके फ़ोन पे कोई भी सॉन्ग्स हैं तो वो आप थ्रू ब्लूटूथ सुन सकते हैं। बस अगर सेलेक्ट नहीं है तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए ब्लूटूथ को और वो सॉन्ग प्ले हो जाएगा। बाकी आप यहीं से उसके चैनल सॉरी सॉन्ग्स को चेंज कर पाएंगे। तो ये हो गया इसका फीचर ब्लूटूथ का। मैं वापस मेन मेनू में जाके डिवाइस कनेक्शंस पे जाता हूँ तो ये ब्लूटूथ का पार्ट हो गया। अगेन अगर आप ब्लूटूथ कनेक्शंस को डिलीट करना चाहते हैं, टोटल आप फाइव ब्लूटूथ को पेयर करके रख सकते हैं, but at a time one ही चलेगा जो आपने उसको उस समय सेलेक्ट किया होगा। तो अगर पाँच के अलावा फिर और कोई सेलेक्ट करना चाहते हो तो आपको डिलीट करना पड़ेगा। उसके लिए आप यहाँ पे जाके इससे डिलीट कर सकते हैं। तो ब्लूटूथ हो गया। बाकी ये इंफॉर्मेशन हैं, पास कीज़ आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, प्राइवेसी मोड है। और तो ब्लूटूथ के बाद चलिए अब बढ़ते हैं एक और इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन के लिए। क्रेटा के इस वाले यानी 8 इंच के टच इंफोटेनमेंट जो कि ई एक्स और एस में आ रहा है, दोनों में ही इनबिल्ट नेविगेशन नहीं दिया हुआ है। तो नेविगेशन को चलाने के लिए ये दोनों एप्लीकेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले। एंड्रॉयड फ़ोन्स के लिए एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल फ़ोन, एप्पल का फ़ोन्स के लिए एप्पल कारप्ले। इन एप्लीकेशंस के थ्रू आप स्मार्टफोन्स के नेविगेशन को इसके म्यूज़िक सिस्टम पे चला सकते हैं। एक छोटा सा मैं आपको डेमो दे देता हूँ, बाकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा कि एंड्रॉयड ऑटो को पूरी तरीके से आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए फटाफट मैं आपको बता देता हूँ क्या करना है। तो यहाँ पे अपने अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो एंड्रॉयड स्टोर पे जाइए, प्ले स्टोर पे, और एंड्रॉयड ऑटो ये एक एप्लीकेशन आती है, इसको इंस्टॉल कर लीजिए। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल किया हुआ है। ओपन करिएगा, जो भी नोटिफिकेशंस हैं सबको अलाउ कर दीजिए। डेटा केबल, डेटा केबल अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, उसको यहाँ पे ये पेन ड्राइव वाली जगह पे लगाइए और जैसे ही आप लगाएंगे आपको कुछ टच भी नहीं करना है, ऑटोमेटिकली देखिएगा, ये देखिए यहाँ पे इसके होम स्क्रीन पे एंड्रॉयड ऑटो लिख कर आ गया। बस आप जैसे ही इसको टच करेंगे और ये देखिए नेविगेशन शुरू हो गया। ये नेविगेशन आपके एंड्रॉयड फ़ोन से चल रहा है, आपके एंड्रॉयड फ़ोन में जो गूगल मैप्स हैं वही इसमें दिखा रहा है और ये आपके ही फ़ोन के नेट को यूज़ कर रहा है। तो ये एक इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है इसके म्यूज़िक सिस्टम की। बाकी और भी कई सारे एंड्रॉयड ऑटो के फीचर्स को आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी डिटेल में अगर आपको जानना है एंड्रॉयड ऑटो के बारे में तो आप उस लिंक पे जाके मेरे पहले बनाए हुए वीडियो को देख सकते हैं। तो ये इसमें हो गया important application Android Auto and Apple CarPlay. इसीलिए इसको बोला भी गया है स्मार्टफोन कनेक्टिविटी के साथ ये म्यूज़िक सिस्टम आता है। तो चलिए ये पार्ट हो गया इसका। अब और चीज़ों को चेक करने के लिए हम लगा लेते हैं पेन ड्राइव और पेन ड्राइव लगाते हैं, देखते हैं क्या-क्या है। हाँ, मैंने इसके पोर्ट पे पेन ड्राइव लगा दिया और देखते हैं मीडिया पे जाके ये क्या-क्या सपोर्ट करता है। तो ये सिर्फ यूएसबी म्यूज़िक को ही सपोर्ट करेगा। मेरे पेन ड्राइव में इमेजेस भी हैं, वीडियोस भी हैं, लेकिन वीडियो प्लेबैक इस सिस्टम पे नहीं दिया हुआ है। देखिए अगर दिया होता तो यहाँ पे लिख कर आ जाता वीडियोस या फिर इमेजेस। तो ये सिर्फ एम पी थ्री सॉन्ग्स को ही प्ले कर पाएगा। और एक और चीज़ बहुत अच्छी है इसके म्यूज़िक सिस्टम पे, देखिए यहाँ पे आर्कमी साउंड मोड है, तो यहाँ से आप डायरेक्टली इसके साउंड मोड को चेंज कर सकते हैं। देखिए नेचुरल, क्लब, लॉन्च, लाइव। तो ये चार इसमें आर्केमी साउंड मोड दे रखे हैं जो कि आप डायरेक्टली यहाँ पे शॉर्टकट से इसमें चेंज कर सकते हैं। तो ये हो गया। इसके अलावा इस साइड पे जो बटन दे रखे हैं बताता चल रहा हूँ। तो ये देखिए, ये सीक बटन है, यहाँ से आप ट्रैक्स को चेंज कर सकते हैं। और यही बटन जो हैं ये रेडियो के लिए भी काम आते हैं। रेडियो में अगर आपको बैंड्स को चेंज करना है तो यहाँ से कर सकते हैं, बाकी आप इसमें टच करके भी यूज़ कर सकते हैं। और चीज़ें इस साइड पे देखते हैं तो यहाँ पे सेटअप दे रखा है। चलिए अब आपको कुछ सेटअप्स के बारे में बता देता हूँ, उसमें क्या-क्या सेटिंग्स हैं। तो साउंड सेटिंग्स पे चलते हैं। देखिए यहाँ पे एडवांस दिया हुआ है, एडवांस ऑप्शन है स्पीड डिपेंडेंट वॉल्यूम कंट्रोल। अगर आपने इसको एनेबल कर रखा है तो जब गाड़ी की स्पीड बढ़ेगी उस वक्त ये म्यूजिक सिस्टम की वॉल्यूम को थोड़ा सा बढ़ा देगा। जैसे वाइब्रेशंस बढ़ते हैं तो अंदर साउंड कम आने लगता है तो उसको ये कंट्रोल करेगा। तो बस इसका इतना काम है। उसके नीचे आर्कमी साउंड मोड है जो मैंने वहाँ पे शॉर्टकट दिखाया था, देखिए यहाँ पे भी वही लिखे हुए हैं। और चीज़ें पोजीशंस पे देख लेते हैं। ये स्पीकर पोजीशंस हैं, आप इसमें ये ड्राइविंग साइड हो गया, पैसेंजर साइड हो गया, पीछे की तरफ है, जिधर भी अगर आपको स्पीकर्स की वॉल्यूम बढ़ानी है उधर कर सकते हैं। सेंटर पर रखना है तो यहाँ पे सेंटर पर कर लीजिए। और इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा भी आप जिस साइड पे भी वॉल्यूम को रखना चाहते हैं आप कर सकते हैं। तो ये हो गया स्पीकर पोजीशंस की बात कर रहा था। ये है वॉल्यूम लेवल्स में है। सिस्टम साउंड देख लेते हैं क्या क्या है। तो यहाँ पे ये बीप्स हैं जो मैं टच कर रहा हूँ, उसकी बीप कितनी तेज़ है, कॉलिंग जब कोई फ़ोन आया आपने ब्लूटूथ से कनेक्ट कर रखा है तो रिंग कितनी तेज़ बजे, उसकी भी वॉल्यूम को आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखिए बीप को आप ऑफ भी कर सकते हैं इधर से। चलिए इसमें मेनू देख ले तो कुछ है नहीं, तो मैनुअल पे जा रहा है। अगर आपको इसके म्यूज़िक सिस्टम की मैनुअल को देखना है तो यहाँ पे क्यू आर को उसको स्कैन करिए, आपके फ़ोन पे इस म्यूज़िक सिस्टम की मैनुअल आ जाएगी। फर्दर नीचे देखेंगे तो फ़ोन प्रोजेक्शंस है। ये फ़ोन प्रोजेक्शंस पे एंड्रॉयड ऑटो की बात कर रहा है। एंड्रॉयड ऑटो में मीडिया वॉल्यूम को आ, कम ज़्यादा रखना हो तो उसको आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। वॉइस गाइडेंस है, जब नेविगेशन के दौरान जो वॉइस गाइडेंस करता है यानी बताता है टर्न्स, उसकी वॉल्यूम को आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। सेम एप्पल कार प्ले के लिए भी देखिए यहाँ से आप इसकी वॉल्यूम्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए ये हो गया वॉल्यूम लेवल्स की बात। इक्वलाइजर्स हैं, यहाँ पे देखिए बेस आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं, मिड को यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं और ये ट्रेबल झंकार को भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और चलते हैं सेंटर करना है तो बस देखिए यहाँ पे सेंटर कर दिया, आ गया। वॉल्यूम रेशियोज हैं, प्रॉक्सिमिटी वार्निंग्स हैं, जिसमें देखिए यहाँ पे जैसे ही आप अगर सपोज मान लीजिए मैं एग्जांपल ही दे देता हूँ आपको, ये म्यूज़िक बज रहा है, मैं जैसे रिवर्स गियर लगाऊंगा देखिए इसने म्यूज़िक को हल्का कर दिया। तो ये है। अभी मैं अगर ऑफ कर दूंगा देखिए इसने म्यूज़िक को कम नहीं किया। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि जब आप गाड़ी को बैक कर रहे हैं तो उस वक्त जो है ये वॉल्यूम को कम कर दे, जिससे आपका कंसंट्रेशन बैक करने पे रहे और साथ में रिवर्स पार्किंग सेंसर्स की आवाज़ भी सुनाई दे जाए। तो इसलिए इसको आप ऑन करके रखिए। उसके नीचे लिखा हुआ है वॉल्यूम लिमिटेशंस ऑन स्टार्टअप, यानी जब आप म्यूज़िक सिस्टम को स्टार्ट करें, अगर सपोज़ आपने तेज़ वॉल्यूम पे म्यूज़िक सिस्टम को बंद कर रखा है तो नेक्स्ट टाइम आप ऑन करेंगे तो उसी से यानी तेज़ आवाज़ पे स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे वॉल्यूम को ये कम कर देगा जब आप म्यूज़िक सिस्टम को शुरू करेंगे। तो ये हो गया वॉल्यूम रेशियोज़ में। बाकी यहाँ पे डिफ़ॉल्ट आ गया। आप मैंने जो जो भी सेटिंग्स को चेंज किया, अगर आप उसको फैक्ट्री रीसेट पे करना चाहते हैं तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कर दीजिए, ये सारी सेटिंग्स वापस रीसेट हो जाएगी। तो ये हो गया सारी चीज़ें साउंड्स पे। आ, ये मैंने आपको बताई दिया डिवाइस कनेक्शंस के बारे में। व्हीकल पे देख लेते हैं क्या क्या दे रखा है। तो यहाँ पे ये क्लाइमेट है, इंटरनल एयर सर्कुलेशन। इसमें क्या होता है कि जब आपने इसको अगर एनेबल कर रखा है तो जब भी मैं वाइपर को चलाऊंगा उस वक्त ये क्या करेगा, इसके जो वेंट है उसको ये ऑन कर देगा, यानी बाहर की स्मेल अंदर नहीं आएगी। देखिए मैं दिखाता हूँ, ये मैंने ऑन कर दिया और इसको मैं ऑफ करता हूँ। ठीक है, अभी इस समय वेंट यानी बाहर की एयर अंदर आ रही है। मैं जैसे ही वाइपर को यूज़ करूँगा, देखिएगा, ये देखिए मैंने जैसे ही वाइपर को यूज़ किया इसने यहाँ पे ऑटोमेटिकली ऑन कर दिया, यानी इसने वेंट को क्लोज कर दिया जिससे बाहर की स्मेल अंदर ना आए। और इसको जब मैं ऑफ कर दूंगा, अब देखिए ये भी ऑफ पोजीशन पे है, अब ये कोई भी चेंज नहीं करेगा। ये देखिए वाइपर चलाया तो अब इसने कोई चेंज नहीं किया। और अंदर हल्की सी जो फ्लूइड यानी जो वॉशर का पानी है उसमें अगर कोई भी परफ्यूम या कोई स्मेल पड़ा हुआ है या कोई डिटर्जेंट पड़ा हुआ है तो उसकी स्मेल अंदर आएगी। तो ये इसलिए आप चाहें तो इसको ऑन कर सकते हैं। तो ये हो गया। बाकी ऑटोमेटिक वेंटिलेशन है, ऑटोमेटिक डी ह्यूमिडिफाई है, इसको भी आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं। इसको अगर आपने ऑन कर रखा है तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है automatic switching to outside fresh air ventilation to decrease humidity, यानी अगर अंदर ह्यूमिडिटी बढ़ रही होगी तो ये ऑटोमेटिकली इस वेंट को ऑन ऑफ जैसे भी सिचुएशन है उसको ये करता रहेगा। तो ये भी एक फीचर है जो कि ये देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे बना भी हुआ है, ऑटोमेटिकली इसको स्विचिंग करेगा अंदर के ह्यूमिडिटी के हिसाब से। तो ये भी आप अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग ऑन रख सकते हैं। तो ये हो गया इसमें क्लाइमेट की बात। और चीज़ें देखते हैं तो व्हीकल मैंने इसमें हो गया, डिस्प्ले चलते हैं। डिस्प्ले में यह है ऑटो इल्यूमिनेशन दे रखा है, यानी डे और नाइट के हिसाब से इसकी जो स्क्रीन की ब्राइटनेस है वो ऑटोमेटिकली जो है ये एडजस्ट करेगा। आप नहीं चाहते हैं तो अपने हिसाब से नाइट में थोड़ा सा हल्का हो जाएगा, डल हो जाएगा और ये ब्राइटनेस बढ़ जाएगी। डे टाइम पे ऑटो पर रखेंगे तो वो ऑटोमेटिकली सेट करेगा। ब्राइटनेस है, आप अपने हिसाब से ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है, ब्लू लाइट है, इसमें ब्लू लाइट फिल्टर दिया हुआ, अगर आपने इसको इनेबल कर रखा है तो इससे जो ब्लू लाइट्स एमिट्स करती हैं, जो आंखों को हार्म देती हैं, वो ये फिल्टर कर देगा, कट ऑफ कर देगा। तो ये भी एक फीचर है। नॉर्मली ये स्मार्टफोन्स में भी आपने देखा होगा जिसमें नाइट मोड या फिर आ, फिल्टर, आई फिल्टर्स मोड्स होते हैं कि वो अगर अपना ऑन कर दो तो स्क्रीन हल्का सा आ, रंग चेंज करेगा, डल हो जाएगा, ब्लू फिल्टर्स कट ऑफ कर देगा, आँखों के स्ट्रेन को कम करेगा। ठीक उसी प्रकार से ये भी वही काम करता है। स्क्रीन सेवर्स हैं, स्क्रीन सेवर आपके हिसाब से आप डिजिटल क्लॉक में सेट करना चाहते हैं, एनालॉग क्लॉक, बता ही देता हूँ क्या होता है। अगर मैंने डिजिटल क्लॉक पे सेट कर रखा है और उसको ऑफ करता हूँ तो ये देखिए डिजिटल क्लॉक यहाँ पे आ गई, और अगर मैंने एनालॉग पे कर रखा है तो देखिए पूरी घड़ी बन के आ गई। तो ये स्क्रीन सेवर्स हैं, आप अपनी चॉइस पे रख सकते हैं या फिर इसको नन, मतलब कोई भी नहीं रहेगा। और ये होम स्क्रीन है, होम स्क्रीन यानी ये इसकी बात कर रहा है। यहाँ पे भी आप इसको कई चीज़ों को अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। मैं फटाफट वापस चलता हूँ और दिखा देता हूँ। तो ये रहा, तो इसमें भी आप अपने अकॉर्डिंग इसको सेट कर सकते हैं। आपको जो भी चीज़ रखनी है, जो चीज़ आप ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं उसको सामने रख सकते हैं। और नीचे देखते हैं तो मीडिया चेंज नोटिफिकेशंस हैं। यहाँ पे अगर आप कोई भी आ, मीडिया में चेंजेस करोगे तो उसको नोटिफिकेशंस आएँ। और रियर कैमरा ऑन, ये पर्टिकुलरली एस वेरिएंट के लिए फीचर्स है क्योंकि इसमें रिवर्स पार्किंग कैमरा आता है तो उसके लिए ये दिया हुआ है। अगर मैंने इसको इनेबल कर रखा है, ये फीचर ई एक्स में नहीं आता। और मैं जैसे देखिए रिवर्स गियर लगाऊंगा, ये रिवर्स पार्किंग कैमरे को एक्टिवेट कर देगा। इसके बाद मैं जब वापस न्यूट्रल करूंगा तो देखिए ये कैमरे को ऑफ नहीं कर रहा है, थोड़ी स्पीड के बाद ही ये कैमरे को ऑफ करेगा। तो ये फीचर तभी हुआ है जब मैंने वहाँ से इसको एनेबल किया था। अगर मैं इसको डिसेबल कर देता हूँ तो फिर आपको एग्जाम्पल दे देता हूँ, मैं हैंड ब्रेक से आ रहा हूँ तभी ये फीचर वर्क करेगा। देखिए मैंने रिवर्स गियर लगाया और जैसे ही मैंने न्यूट्रल किया कैमरा हट गया। तो बस ये इसीलिए है, अगर आप रिवर्स गियर लगाने के बाद कैमरे को ऑन रखना चाहते हैं वापस न्यूट्रल करने पे तो इसको आप ऑन कर सकते हैं। बाकी ये रहा डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स है, वापस आप कोई भी चीज़ें मैंने चेंज करी हैं, अब वापस फैक्ट्री रीसेट पे ले जाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इसको डिफ़ॉल्ट फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं। तो ये हो गया इसके डिस्प्ले की बात। ये देखते हैं बटन्स में क्या-क्या है। तो हाँ, ये एक कह लीजिए शॉर्टकट की है, या फिर आप यहाँ पे देखिए फेवरेट बटन को कह सकते हैं। आपने जो भी चीज़ सेलेक्ट करी होगी, लाइक आपने फ़ोन प्रोजेक्शन सेलेक्ट किया तो मैं इस बटन को टच करूँगा तो ये वापस फ़ोन प्रोजेक्शन पे जाएगा। अभी इसमें कोई भी चीज़ कनेक्ट नहीं है, एंड्रॉयड ऑटो एप्पल कारप्ले, इसलिए इसने बता दिया। मैं कुछ और करके दिखा देता हूँ। तो डी आर वी एम, ये भी फीचर ऐसा है जो सिर्फ आता है एस वेरिएंट में, क्योंकि ये भी रिवर्स पार्किंग कैमरे से कनेक्टेड है। गाड़ी ड्राइव करते समय कैमरे को एक्टिवेट कर सकते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है driver rear view monitor system. तो देखिए, जैसे ही एक मिनट में पार्किंग ब्रेक हटा दूँ तो ये शॉर्टकट देखिए पीछे का कैमरा एक्टिवेट हो गया। तो यहाँ पे आप कोई भी स्टार बटन है, शॉर्टकट बटन, फेवरेट बटन कह लीजिए, वहाँ पे आप जाने के लिए यहाँ पे आप जो भी चीज़ सेलेक्ट करना चाहते हैं वो इसमें सेव रहेगी। बाकी स्टीयरिंग मोड है, यहाँ पे देखिए स्टीयरिंग पे ये मोड्स दे रखे हैं, आपने जो जो चीज़ें इसमें सेलेक्ट कर रखी होंगी ये उन्हीं में ही स्विच करेगा। तो ये इसलिए इसमें दिया हुआ है। तो ये भी है, आप अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग जो भी चीज़ आप स्टीयरिंग मोड पे रखना चाहते हैं, जो चीज़ यूज़ करते हैं उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए, उन्हीं में ये स्विच करेगा। तो ये हो गया इसका बटन्स। जनरल सेटिंग्स देख लेते हैं क्या क्या है। तो जनरल सेटिंग्स में ये वर्जन, इन्फॉर्म और अपडेट्स बता रहा है। यहाँ से आप इसके फिल्म फिल्मवेयर यानी इसका वर्जन, सॉफ्टवेयर वर्जन और मॉडल कौन सा सेलेक्ट कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। और सिस्टम इन्फो है, कितनी इसमें मेमोरी बची है, क्या है, और मैनुअल है इसकी, और डिफ़ॉल्ट यहाँ से आप म्यूज़िक सिस्टम को डिफ़ॉल्ट सेट कर सकते हैं। ब्लूटूथ रिमोट लॉक, ये क्या है बताता हूँ। इसका जो ये म्यूज़िक सिस्टम है ये या तो आप टच पैनल से यूज़ कर सकते हैं या फिर स्टीयरिंग पे कंट्रोल्स दिए हैं इससे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो लोग पीछे बैठे हुए हैं वो कैसे ऑपरेट करें, इसके म्यूज़िक सिस्टम पे कोई भी कंपनी रिमोट नहीं देती है, लेकिन एक एंड्रॉयड ऐप देती है जिसका नाम है Hyundai iBlue। अगर आपके फ़ोन पे, यानी ये सिर्फ एंड्रॉयड ऐप है, यानी ये एप्पल फ़ोन्स के लिए नहीं दिया हुआ है, तो दिखाता हूँ, मैंने एक इंस्टॉल कर रखा है। ये देखिए, ये है Hyundai iBlue ऐप। अगर आपने इस ऐप को अपने फ़ोन पे इंस्टॉल कर रखा है तो इसको आप थ्रू ब्लूटूथ कनेक्ट कर लीजिए। क्रेटा रिफ्रेश कर देता हूँ। ये देखिए, ये कनेक्ट हो गया, यहाँ पे लिख कर भी आ गया रिमोट कंट्रोलर इज़ कनेक्टेड. और जैसे मैंने इसको कनेक्ट किया और आप इस म्यूज़िक सिस्टम के कई सारे फीचर्स को आप थ्रू इस आई ब्लू ऐप के यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि रेडियो पे जाएंगे और रेडियो पे मैं यहाँ से चैनल्स को चेंज कर सकता हूँ। ये देखिए चैनल चेंज हो रहे हैं। बाकी अगर इस ऐप के बारे में भी और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप इसका मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है Hyundai iBlue का, आप जाके उसमें देख सकते हैं। लेकिन अगर इसको एनेबल कर दिया मैंने यहाँ पे तो ये ऐप कनेक्ट नहीं करेगा। देखिए मैं कुछ भी चीज़ तो यहाँ पे वार्निंग दे रहा है, एक मिनट के लिए देखिए फिर से दिखाता हूँ। Remote control lock feature is enable in audio. तो ये इसलिए है, अगर आप चाहते नहीं है कि किसी का भी फ़ोन इसके म्यूज़िक सिस्टम से कनेक्ट हो तो इसको आप एनेबल कर दीजिए, तो ये उस ऐप से कनेक्शन नहीं लेगा। तो ये चीज़ है, तो इसको मैं वापस डिसेबल कर देता हूँ। बाकी डेट एंड टाइम है, यहाँ से आप डेट एंड टाइम को सेलेक्ट कर सकते हैं। जीपीएस टाइमिंग भी है, ये अपने हिसाब से टाइमिंग को सेट कर लेगा। और बाकी अगर आपने इसको डिसेबल कर दिया तो आपको जो टाइम सेट करना है, जो फॉर्मेट सेट करना है, उस पर आप इसको रख सकते हैं। इसके नीचे लैंग्वेज है, इसमें तीन लैंग्वेज हैं, इंग्लिश, हिंदी और कोरियन। ये कीबोर्ड्स हैं, आप अपने हिसाब से इसके कीबोर्ड्स जैसा भी आप यूज़ करना चाहते हैं वैसे आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये हो गया इसकी जनरल सेटिंग्स की बात। और कुछ बचा देख लेते हैं। इसी में एक चीज़ और थी बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए डिस्प्ले ऑफ लिखा हुआ है, इसको अगर आपने कर दिया तो ये इसके डिस्प्ले को ऑफ कर देगा। जैसे ही आप इसको टच करेंगे ये वापस डिस्प्ले पे ले आएगा। तो ये हो गया। और कुछ और कुछ देख लेते हैं एक बार फिर से बैक जाके। एक बार मेनू में भी देख लेते हैं। ऑल मेनू पे ये हो गया फ़ोन का, जो मैंने आपको बता ही चुका हूँ फ़ोन के बारे में। ये देखिए इसमें लास्ट डायल लिस्ट आ गई, फेवरेट्स यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, ये मेरे कॉन्टैक्ट लिस्ट दिखा रहा है, यहाँ से नंबर डायल कर सकते हैं। तो ये ब्लूटूथ कनेक्ट करने के बाद आप इसमें कॉलिंग फीचर को यूज़ कर सकते हैं। और कुछ बचा इसमें तो रेडियो मैंने बताई दी, एप्पल कारप्ले, मीडिया हो गया, इसके म्यूज़िक सिस्टम की मैनुअल हो गई, सेटिंग्स पार्ट्स मैंने आपको सब दिखाई दिए इसके। इसके बाद वॉइस मेमो है, ये जस्ट आप कोई भी रिमाइंडर्स जो अभी तक हम लोग टाइप करके इसमें सेव करते थे, अब आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं, आप कुछ भी रिमाइंडर्स देने हैं तो आप इसमें बोल के वो इसमें वॉइस रिमाइंडर्स लगा सकते हैं। मैं जो भी बोलता जा रहा हूँ मेरी वॉइस को ही रिकॉर्ड करता जा रहा है और बस स्टॉप कर दिया, ये सेव हो गया। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए। तो ये एक वॉइस रिमाइंडर्स हैं, इसमें आप वॉइस को आ, सेट कर सकते हैं। बाकी हम डिलीट कर देते हैं इसको, डिलीट यहाँ से आप इसको डिलीट कर दीजिए। और देखते हैं इसमें क्या था वॉइस का DRVM मैंने आपको बता ही दिया, driver rear view monitor system है। गाड़ी चलाते समय आप इसके कैमरे को एक्टिवेट कर सकते हैं। और ये रहा एंड्रॉयड ऑटो, जब एंड्रॉयड ऑटो कनेक्ट रहेगा तो ये इनेबल हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें मैंने आज आपको इसकी बताई। एक बटन मैं आपको बताना रह गया तो वो बता देता हूँ। तो ये देखिए, ये जो बटन लगा हुआ है ये वॉइस रिकॉग्निशन बटन है, ये एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले के लिए दिया हुआ है। उसमें आप इसके थ्रू कमांड्स दे सकते हैं। जब इसको मैं प्रेस करूँगा तो देखिए यहाँ पे ये लिख कर भी आ रहा है एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले सपोर्टेड बटन है। और इसके बारे में भी अगर आप जानना चाहते हैं तो जब आप एंड्रॉयड ऑटो का वीडियो चेक करेंगे उसमें इसका फंक्शन क्या है वो आपको पता लग जाएगा।
तो दोस्तों ये थे इसके म्यूजिक सिस्टम यानी क्रेटा 2020 EX और S के म्यूजिक सिस्टम के फीचर्स। कुछ फीचर्स जो भी कैमरे से रिलेटेड हैं वो आपको S में ज़्यादा मिलेंगे, बाकी सारे फीचर्स दोनों गाड़ियों के म्यूजिक सिस्टम के सेम हैं।
मेरे आज के इस वीडियो में बस इतना ही है। CRETA EX और S के म्यूजिक सिस्टम के सारे फीचर्स मैंने आपको बताए। फिर भी अगर कुछ छूट जाता है या आप कुछ और जानना चाहते हैं तो मेरे कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके सवालों के जवाब को देने की। उम्मीद करता हूं मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया। प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा। मेरे चैनल Car Duniya को Subscribe करके हमें Support करिएगा। मिलते हैं और भी नए वीडियोस के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.